जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बहुत ही बारीकी से बताने वाला हूं वह है अस्थियां संधि ये आखिर है क्या। तो मैं आपको सबसे पहले ये क्लियर कर दूं कि आप किसी भी क्लास में हैं, ये आपके लिए बहुत ही मज़ेदार है और बहुत ही हेल्पफुल है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा अस्थियां संधि ये आखिर क्या होती है, और साथ ही बताऊंगा कंदुक खलिका संधि ये क्या है, और इसके बाद बताऊंगा हिंज संधि या धुराग्र संधि ये सब क्या है, और साथ ही बताऊंगा अचल संधि ये सब आखिर है क्या। और गाइस इसमें मैं कंकाल के बारे में भी थोड़ा सा बात किया हूँ, और साथ ही इसमें pasli pinjar का भी बात किया हूँ। तो video काफ़ी मज़ेदार है, तो video को एंड तक देखिए। तो गाइस स्वागत है आप सभी का हमारे इस प्लेटफॉर्म SCIENCE MAHAL पर। तो आइए दोस्तों बहुत ही बारीकी से समझते हैं कि आखिर ये अस्थियां संधि ये आखिर होती क्या है। तो आप ध्यान दीजिएगा जो मैं आपको क्लियर करूंगा। और गाइज मैं सबसे पहले आपको ये क्लियर कर दूं कि अगर आपको इस video में ना समझ आएगी ना तो आप video के नीचे कुछ भी लिख देना यार, ठीक है। और हाँ साथ ही आपको तो पता भी होगा कि समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर ही निर्भर करता है। ओके, तो गाइज यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ही बारीकी से मैंने यार लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर देखिए। अगर आप आसानी से देखेंगे तो आपको बहुत ही बारीकी से समझ आएगी कि लिखा हुआ है कि हड्डियाँ, जी गाइज हड्डियाँ एक दूसरे में जुड़ी होती है तो वो आपको कहलाती है अस्थियाँ संधियाँ। मैं आपको बता दूं कि अस्थियाँ का मतलब हड्डी होती है और संधि का मतलब आपको होता है ज्वाइंट, जिसे हम कहते हैं एक दूसरे में जुड़ाव, ठीक है। तो आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अस्थियों का जुड़ाव यानी हड्डियों का जुड़ाव आपको क्या कहलाएगा, अस्थियां संधि यहाँ पर कहलाएगा। तो आप इजीली ये समझ पाएंगे कि हड्डियों का जुड़ाव आपको क्या कहलाता है, अस्थियां संधि कहलाता है। अस्थियां का मतलब क्या होता है, तो हड्डी यहाँ पर होती है। तो ये छोटी सी बात आपको बहुत ही बारीकी से आ गई होगी। तो अस्थियां संधि का जो परिभाषा आप लिखना चाहते हैं तो video को रोकिए और आसानी से आप लिखिए। ओके, तो अब हम चलते हैं आगे की ओर और समझते हैं कि अब हम आगे सीखने क्या वाले हैं। अब हमारा आ जाता है आगे की बात, वो क्या है, कंदुक खलिका संधि ये आखिर है क्या। तो गाइस मैं आपको यहाँ पर क्या लिख रखा हूँ आप यहाँ पर देखिए। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको दिख क्या रहा है कि यह संधि कंधे एवं कमर के पास पाई जाती है। कहने का मतलब यह है कि यह संधि, संधि का मतलब क्या होता है, ज्वाइंट, एक दूसरे में किसी चीज़ का जुड़ाव। तो यहाँ पर यह संधि यानी यह ज्वाइंट कंधे एवं कमर के पास पाई जाती है, यानी जिस हड्डी का ज्वाइंट कंधे एवं कमर के पास होगी तो वहाँ के ज्वाइंट को हम क्या बोलेंगे, कंदुक खलिका संधि यहाँ पर बोलेंगे। तो यह आपको छोटी सी बात बहुत ही आसानी से और कम शब्दों में आ गई होगी। क्या मेरी आवाज़ आपको बहुत ही आसानी से सुनाई पड़ रही है?
अगर आपको आसानी से सुनाई पड़ रही है तो अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आगे की जो बातें हैं अब हम समझते क्या है। क्या आपको ये समझ आई कि हमारी जो कंधे होती है और कमर के पास जो ज्वाइंट होती है ना, जो ज्वाइंट कहने का मतलब जो संधि होती है वो आपको क्या कहलाती है, कंदुक खलिका संधि यहाँ पर कहलाती है। अब चलिए आगे हम बढ़ते हैं। तो आगे हम बढ़ते हैं तो हमारा आ जाता है हिंज संधि और हमारा आ जाता है एक धुराग्र संधि। तो ये सब आखिर है क्या? तो आप सब यहाँ पर आसानी से देखेंगे तो बहुत ही बारीकी से समझ आ जाएगी कि लिखा क्या हुआ है कि हिंज संधि। हिंज संधि हम कब कहेंगे, जहाँ वहाँ पर देख सकते हैं केहुनी एवं घुटने के पास जो हमारी जोड़ होती है ना, जो ज्वाइंट होती है, वहाँ की ज्वाइंट को हम क्या बोलेंगे, हिंज संधि हम कहेंगे। तो आपको ये छोटी सी बात बिल्कुल आसानी से आ गई होगी। और यहाँ पर आगे आता है धुराग्र संधि, ये आखिर है क्या? तो आप सबको पता है गर्दन और सिर एवं कलाई के पास जो ज्वाइंट होती है ना, गर्दन एवं सिर एवं कलाई के पास जो हमारी ज्वाइंट होती है, ज्वाइंट यानी जो संधि होती है, वही आपको कहलाता है धुराग्र संधि। तो ये छोटी सी बात आप बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से इसे लिखिए। और अगला जो हमारा आ जाता है वो आ जाता है अचल संधि। ये आखिर है क्या? तो आप यहाँ पर देखेंगे तो आसानी से आपको दिख क्या रहा है, यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर देखेंगे तो जबड़े एवं कपाल, हमारा जो जबड़ा होता है और कपाल जो होता है उसके बीच में हमारा अचल संधि होता है। तो गाइज हमारे जो जबड़े एवं कपाल के बीच में जो ज्वाइंट होती है ना, उस ज्वाइंट को ही हम क्या बोलते हैं, अचल संधि यहाँ पर कहते हैं। तो ये छोटी सी बात आप आसानी से समझ गए होंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और अब समझते हैं कि आगे और क्या हम समझने वाले हैं। तो आगे हमारा आ जाता है कंकाल। मैंने आपको कहा भी था कि कंकाल के बारे में आगे हम चर्चा करेंगे। तो कंकाल क्या है, कंकाल हम किसे कहते हैं? और गाइज मैं बता दूं कि अगर आपकी किताब में कंकाल किसे कहते हैं या कुछ भी रहे और लिखा रहे कि किसे कहते हैं, क्या होता है, जैसे अब मैं एग्जांपल लेता हूं कि कंकाल क्या है और कंकाल के जगह पर आपको लिख दिया जाए कि कंकाल किसे कहते हैं, कंकाल से आप क्या समझते हैं, कंकाल की परिभाषा दीजिए, तो आपको कुछ नहीं देखनी है, जो आपको आता है वही लिखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो कंकाल का जो परिभाषा है वो आसान है कि हड्डियों का समूह आपको क्या कहलाता है, कंकाल यहाँ पर कहलाता है। यानी हड्डी हमारे तो बहुत सारे हैं, तो बहुत सारे नहीं, 206 हड्डी हैं हमारे, वयस्क व्यक्ति में 206 होता है, ठीक है, और बालक में 208 होता है, और जो बच्चे होते हैं उनमें 300 से ज़्यादा हड्डियाँ होती हैं। तो यहाँ पर आपको बात ख्याल रखनी है। तो हड्डियों का समूह आपको क्या कहलाता है, कंकाल यहाँ पर कहलाता है। तो यह भी बात बहुत ही आसानी से आप समझ गए होंगे। और आगे की जो बात हमारा आ जाता है वो आ जाता है pasli pinjar. ये आखिर है क्या? तो pasli pinjar आप सबको जानते ही होंगे, पसली पसली तो आप नाम सुने ही होंगे कि मार आपने दे सुना ही होगा कि यार लोग कहते हैं कि मार के हड्डी पसली एक कर देंगे। तो आप यहाँ पर देखिए हमारा जो पसली होता है हड्डी की तरह ही होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो pasli pinjar ये आखिर है क्या? तो गाइस यहाँ पर लिखा हुआ है, परिभाषा जो लिखा हुआ है वो आसान है, आप देखिए तो यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ है कि वक्ष की अस्थियाँ, यानी हमारे जो वक्ष कहने का मतलब क्या होता है, तो वक्ष कहने का मतलब हमारा हो जाता है छाती, ठीक है। तो छाती के पास जो अस्थियाँ, अस्थियाँ यानी हड्डी एवं मेरुदंड, मेरुदंड को कहें अगर आसानी से तो वो होता है हमारा रीढ़ की हड्डी। तो रीढ़ की हड्डी को हम क्या कहते हैं, मेरुदंड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वक्ष यानी छाती एवं रीढ़ की हड्डी से जुड़कर एक बक्से की रचना वहाँ पर बक्से की रचना करती है। और इस शंकुरूपी, शंकुरूपी कहने का मतलब शंकु के आकार के बक्से को ही हम क्या बोलते हैं, pasli pinjar यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। और pasli pinjar में ना बहुत सारे अंग यहाँ पर सुरक्षित होते हैं। तो ये छोटी छोटी सी बातें हैं, आप इजीली यहाँ पर समझ पाएंगे। तो आज के इस video में इतना ही। अगर आपको video पसंद आई हो तो यार video को लाइक कर देना और ऐसे ही मज़ेदार video के लिए हमारे इस channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं एक और नए दिन और नए video के साथ, तब तक के लिए इस channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो bye bye, take care, best of luck.